नमस्कार, मैं विनोद वैष्णव और आप देख रहे हैं NEWS21TV। आज हमारे साथ मौजूद है श्याम सिंह अहेरिया, जो कि पूर्व विधायक रह चुके हैं उत्तर प्रदेश सरकार में और अब उनका विधानसभा क्षेत्र बलदेव है। आइए और किन मुद्दों को लेकर के वो जनता के बीच गए थे और लगभग तीन साल का कार्यकाल हो गया उनके विधायक को जो प्रेजेंट टाइम में BJP से हैं, और किन मुद्दों को लेकर के वो रह गए हैं, उन बातों पर भी चर्चा करेंगे। तो सर, सबसे पहले आपका स्वागत है। तीन साल लगभग सरकार हो गई यूपी में BJP की सरकार बने हुए। बलदेव विधानसभा क्षेत्र की बात करें, जहां से आप तैयारी कर रहे हैं, पिछली पिछली बार भी आप इच्छुक थे वहां से टिकट के, तो कितने विकास कार्य वहां पर हुए हैं अभी तक?
ये भारतीय जनता पार्टी ने तीन बरस उत्तर प्रदेश में सरकार बने हुए हमारी हो गई। ग्रामीण क्षेत्र में हमने जो कार्य किया है, भारतीय जनता पार्टी के विधायक पूरन प्रकाश हैं, उनके माध्यम से सरकार में इतनी सड़कें बनवाई हैं जो पूर्व की सरकार में गांव में कभी डावर नहीं पड़ी थी, सरकार सड़क नहीं बनी थी। हमने हर गांव को सड़कों से जोड़ा है। पहला काम तो ये किया है। दूसरा, निःशुल्क कनेक्शन हमने जो है घर घर में, कोई घर ऐसा नहीं छोड़ा जो बिजली के बिन रह जाए, हर घर में कनेक्शन दिया है निःशुल्क हमने, जो गरीब व्यक्ति रह गई थी। दूसरा, उज्ज्वल योजना के अंतर्गत कितने परिवारों को हमने योजना का लाभ दिया है, जितने लोगों को लाभ मिला है। कभी घर में खाना नहीं बनता था, परेशान होती थी महिलाएं, तो वो योजना का लाभ सबको दिया है। इस समय उन गरीब परिवारों के कभी छत नहीं थी, उनको हमारी सरकार ढाई ढाई लाख रुपए दे के उनके खाते में।
विधायक जी, BJP की सरकार है, किसान आज भी धरने पर बैठा हुआ है, आज भी आम मजदूर वर्ग परेशान है, ऐसा विपक्ष के लोग आपके कहते हैं, बसपा, सपा और congress कहती है ऐसा।
देखिए, सपा, बसपा, congress, इनका कार्य केवल विरोध करना है, उसको सिद्ध करना नहीं है कि भाई किसानों को ये लाभ नहीं मिल रहा है। किसानों को आलू का भाव सही मिल रहा है, गेहूं का मिल रहा है, तो सरकार उनके लिए, किसानों के लिए बीमा योजना के अंतर्गत हम लोग लाभ पहुंचा रहे हैं। तो मोदी जी की सरकार ने सबसे पहले गरीबों को उनको छुआ है, जो कभी उनके पास मकान नहीं था, आज उनके लिए ढाई ढाई लाख रुपए दे के कितने अच्छे मकान बनवाए जा रहे हैं। शौचालय जो महिलाएं हमारी साठ साल congress ने राज्य किया, जिसकी बात आप करते हैं, बसपा ने राज्य किया उत्तर प्रदेश में, मुलायम सिंह जी ने किया। शौचालय हमने कोई एक घर नहीं छोड़ा, जो महिलाएँ सड़क पे बैठती थीं, लाइन लगा के कोई व्यक्ति जाता था तो वो बेचारी पेट में दर्द होते रही, श्रम की वजह से खड़ी हो जाती थी। आपने सुना होगा, देखा भी होगा। तो आज हर घर में हमने शौचालय बनवाए, कोई गांव में कोई घर बकाया नहीं छोड़ा है, और अगर कोई छूट भी गया होगा तो उनको भी हम पूरा काम कर रहे हैं।
विधायक जी, BJP के राज में आपके विपक्ष के लोग आरोप लगाते हैं कि BJP सिर्फ धर्मवाद की और जातिवाद की राजनीति करती है, कहाँ तक इस बात में सच्चाई है?
नहीं, हम लोग जातिवाद की राजनीति नहीं करते हैं, हम राष्ट्रवाद की राजनीति करते हैं। भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवाद की करती है, कोई जातिवाद की राजनीति नहीं करती है। सारी जातियों को, सारी समाज को भारतीय जनता पार्टी साथ लेके चलती है और सारा विकास जनता के आधार पर, जनता की समस्याओं के आधार पर हम लोग भारतीय जनता पार्टी करती है। आपने देखा होगा मोदी जी मुख्यमंत्री थे गुजरात के, क्या मुसलमान वोट नहीं देते थे या यादव साथ नहीं रहते थे? सारी समाजों को साथ में जोड़ के हम लोग चलते हैं। अभी आपने देखा होगा कश्मीर का मुद्दा था 170 वाला, तो भारतीय जनता पार्टी ने वहाँ का हिंदू मुसलमान सभी रहते हैं, यहाँ के लोग एक देश दो विधान। सत्तर साल से ये मुद्दा congress ने साठ साल से अटका के रखा था और हमारी सरकार ने पूरा किया। भाई एक जैसा समान सबको अधिकार मिलना चाहिए, जब ये देश के नागरिक हैं हम।
विधायक जी, सिर्फ हम उत्तर प्रदेश की बात करें आपसे, अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की तो आप ये बताएं, आप बलदेव विधानसभा से तैयारी कर रहे हैं, अगर आपको मौका मिलता है तो सबसे पहले क्या कार्य आप कराना चाहेंगे कि भाई मैं ये कार्य कराना चाहूँगा,
हम लोगों ने जो कार्य कराते हैं वो जनहित के कार्य करता है। जैसे किसान का ये पानी की समस्या, पहला मेरा मुद्दा पहले भी था 2000 में जब विधायक हुआ तो मैंने कहा था कि एक तो किसान की इंडस्ट्री खेती है, कृषि, तो उसको मुख्य टेल तक पानी मिलना चाहिए।
जो आप कराना चाहेंगे? जी। जी।
गांव की समस्या है, गांव में सड़क गांव में से जुड़नी चाहिए, चाहे मजरा हो चाहे गांव हो, तो सड़क मिलेगी तो काम मिलेगा, सड़क नहीं होगी तो समस्याएं आएंगी, अस्पताल जाने में परेशानी आएंगी, शहर जाने में परेशानी आएंगी, बहन बेटियां लेट पहुंचेंगी। तो हमारा मुख्य पानी, सड़क, बिजली और बेरोजगारी मिटाना, यह भारतीय जनता पार्टी का मेन मुद्दा रहता है।
विधायक जी, BJP के राज में कितने युवाओं को रोजगार मिला?
आप नहीं विधानसभा की बात नहीं, हम तो उत्तर प्रदेश की और देश की भी बात करते हैं।
और बलदेव विधानसभा की सिर्फ बात करें तो। जी।
अब हम लोग कितने लोगों को काम मिल रहा है जिसकी आप कल्पना नहीं करेंगे कि कितने हम जो है लोनों के द्वारा जो आप जो लेना चाहते हैं, रोज़गार करना चाहते हैं, उनकी एक योजना बनाई है प्रधानमंत्री जी ने, तो वो लोन के द्वारा अपना लोन लेते हैं और काम अपना करना चाहे वो काम खड़ा करें। तो भारतीय जनता पार्टी काम के प्रति बेरोजगारी मिटाने के लिए तो तैयार रहती है, हर समय काम देती है।
बलदेव विधानसभा क्षेत्र के युवाओं को, महिलाओं को कोई आप संदेश देना चाहेंगे?
नहीं, युवा और महिलाओं के लिए तो यही संदेश है कि काफ़ी महिलाओं के लिए बेरोजगारी मिटाने के लिए हम जो है वहाँ एक आलू का प्लांट लगाना चाहते हैं, जो किसान को भी उसका लाभ मिलेगा, महिलाओं को काम मिलेगा, नौजवानों को काम मिलेगा। ये हमारी योजनाएँ चल रही हैं पहले से ही और हम लगे हुए हैं कि वहाँ एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री पापड़ बनाने की लगे, आलू की खपत होगी, लोगों को काम मिलेगा। और भी ऐसे बेरोजगारी के मूर्ति का काम करा रहे हैं, पोशाक का काम करा रहे हैं, जो मथुरा से पोशाक पूरे देश में जाती हैं, मूर्तियाँ पूरे देश में जाती हैं, तो वो बेरोजगारी के लिए उनके लिए सरकार लोन दे रही है, काम कर रही है। जैसे निवाड़ की फैक्ट्री है, तो उनके लिए भी काम कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी काम के प्रति, नौजवानों के प्रति वचनबद्ध है, ऐसा नहीं है।
तो विधायक जी, जब आप विधायक थे तो उस दौरान की कोई ऐसी कोई परी, बड़ी परियोजना बताएँ जो आपने लागू कराई हो अपने कार्य क्षेत्र के दौरान, कार्यकाल के दौरान।
तो ये मैंने सबसे बड़ी गोवर्धन का जब विधायक था 2002 में, 2006 में मैंने गोवर्धन की तहसील की घोषणा कराई थी मुख्यमंत्री जी के द्वारा। वो कार्य गोवर्धन में पूरा हुआ, तहसील का निर्माण हुआ। जो आज आप कभी जाते होंगे गिरिराज जी के दर्शन करने के लिए, परिक्रमा देने के लिए, राज्य का मेला घोषित कराया, वो आज भी अतका उसकी एड मिलती है और बहुत बड़ी काम उसमें हुआ है परिक्रमा मार्ग में। पानी की हम लोगों ने पूरी सात कोस की परिक्रमा में पानी की टंकियाँ लगवाई थी उस समय, और पूरी में मीठे पानी का लाइन बिछवाई थी। और कच्ची परिक्रमा सात कोस की परिक्रमा में कच्ची हमने रेती डलवा के नहीं जो परिक्रमा देने के बाहर के यात्री लोग आते हैं उनको परेशानी ना हो, तो हमने बहुत बड़े बड़े काम ऐसे किए, बिजली का काम किया। और एक घोषणा हमने और कराई थी मथुरा में, जो जैसा तुम्हारा हरिद्वार में जो लक्ष्मण झूला का पुल है, विश्राम घाट थे। और
अगर विधायक जी हम टोटल बात करें अपने कार्यकाल के दौरान लगभग कितने पैसे का आपने कार्य कराया?
मैंने ऐसा है कि मैंने काफ़ी कोई काम ऐसा नहीं छोड़ा था यहाँ मैंने सड़क नहीं पहुँचवा दी थी।
जी। जी। जी।
कम से कम सौ करोड़ रुपए के काम मैंने सड़कों के करवाई थी उस समय। बिजली का भी कोई मजरा ऐसा नहीं छोड़ा कि जिस गांव में बिजली के खंभे नहीं पहुंचवा दिए हो, लाइट नहीं पहुंचवा दी हो, बहुत बड़ा काम था। और कोई राजवा और मैनर पे खाद डाल डाल के बैठता था और अपने सामने पूरा खुदवाता था किसान को पानी कैसे पहुँचे। ये मेरी मतलब प्राथमिकता थी और नौजवानों के लिए काम मिले।
तो जैसा कि दर्शकों आपने देखा कि श्याम सिंह अहेरिया पूर्व विधायक, उन्होंने बताया कि जब वो विधायक रहे तो उन्होंने करोड़ों के विकास कार्य अपने विधानसभा क्षेत्र में कराए उन्होंने। और आप सब जानते हैं कि गोवर्धन परिक्रमा पूरे देश में मानी जाती है। गोवर्धन परिक्रमा को पूरे उत्तर प्रदेश में राज्य मेला घोषित करवाने वाले हैं श्याम सिंह अहेरिया। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमारा कार्यक्रम देखा।